सो गाइस जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि जियोयान आउटर जियानान एकेडमी में पहुंच गया, जहां inner academy qualifying competition start हो चुका था, जिसमें टॉप ट्वेंटी में आने वाले स्टूडेंट को इनर एकेडमी में जाने दिया जाएगा। जियोयान ने जो बैंक से लड़ाई की और उसे आसानी से हरा दिया था, जिससे सभी हैरान हो गए थे। बाईशान रात को जियोयान से लड़ने आया, क्योंकि वो जूनियर को जियोयान के साथ नहीं देखना चाहता था। फिर अब हम देखते हैं कि जियोयान बाईशान से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, पर तभी वहाँ इंस्ट्रक्टर रोलिन आ जाती है और वो उन दोनों को कहती है कि तुम लड़ नहीं सकते क्योंकि एकेडमी के रूल्स के खिलाफ है। और वो बाईशान से कहती है कि अगर तुम जियोयान को चुनौती देना चाहते हो तो तुम इसे क्वालिफाइंग कंपटीशन में सेटल करना और इस तरह का अनुचित व्यवहार तुम्हें शोभा नहीं देता। जियोयान जूनियर के साथ वहाँ से जाने लगता है तो बाईशान उसे कहता है कि मुझे उम्मीद है कि कॉम्पिटिशन में तुम महिलाओं के पीछे नहीं छिपोगे, अगर तुम्हें जूनियर ने चुना है तो तुम कायर नहीं हो सकते। जियोयान अपने हाथ से ओरा निकालता है, बाईशान उसे रोक लेता है। जियोयान बाईशान से कहता है कि तुम ऐसे जेलेस और स्टीफुल वर्ड कह रहे हो, नाम से तुम एक एक्सपर्ट लगते हो, पर ऐसा नहीं है, कंपटीशन में हमारी मुलाकात जरूर होगी। भाईशान कहता है कि अगर मैंने तुम्हें हरा दिया तो तुम जूनियर को छोड़ देना। जियोयान जूनियर के साथ वहाँ से चला जाता है। भाईशान को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि जूनियर तुम्हारी वजह से आज मैंने अपना नाम खराब किया, मैं जियोयान को हराकर तुम्हें हासिल करके रहूंगा। जियोयान जूनियर के साथ चांद को देख रहा था। जियोयान जूनियर को अपनी पूरी स्टोरी बताता है कि उसने इन दो सालों में क्या किया। वो उसे यूनियन के बारे में भी बताता है, पर वो कहता है कि वो मेरी सिर्फ एक अच्छी दोस्त है और उसने ही मेरी यूनलैंग सेक्ट से निकलने में मदद की। रोलिन भी जियोयान की बातें सुन लेती है और वो कहती है कि इस लड़के ने इतनी सी उम्र में बहुत कुछ सहा है, इसीलिए ये इतनी जल्दी बड़ा हो गया। जियोयान को रोलिन के आने की आहट सुनाई देती है, इसीलिए वो जूनियर से कहता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है और वो उसे कमरे में लेकर जाता है। जूनियर जियोयान को चाय पिलाती है। जियोयान उसे कहता है कि मुझे तुमसे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मैटर पर बात करनी है, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ सच्चाई से बात करो। और वो उसे बताता है कि यूनलैंग सेट के ग्रेट एल्डर यूनलैंग ने मुझसे बदला लेने के लिए जियो कबीले पर हमला किया। इससे पहले कि मैं कुछ कर पाता उन्होंने बहुत से लोगों को मार डाला और कई लोगों को भारी चोट लगी। मेरे पिता ने अपने कबीले के लोगों की मदद करने की पूरी कोशिश की, पर यून लेंग ने उन्हें बहुत मारा और मेरे पिता रहस्यमय तरीकों से जंगलों में गायब हो गए और आज तक उनके बारे में कुछ पता नहीं है। जोनर इससे परेशान होती है और वो कहती है कि हो सकता है कि जान जियो मिस्टिक क्लाउड सेट के हाथों में पकड़े गए हो। जियोयान कहता है कि मेरे पास मौजूद जानकारी के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि वह मिस्टिक क्लाउड सेट के कब्जे में नहीं है और उनकी जान को भी कोई खतरा नहीं है, इसीलिए मुझे लगता है कि मेरे पिता के गायब होने के पीछे किसी मिस्टीरियस प्रैक्टिशनर का हाथ है। जूनर उसे कहती है कि तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, तो जियोयान उसे कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम जियो परिवार से नहीं हो क्योंकि तुम्हारा बैकग्राउंड एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग है और तुम्हारे पीछे एक बहुत ही मजबूत शक्ति है जिससे हमारे जियो परिवार का भी किसी प्रकार का रिलेशन है, इसीलिए मैं तुमसे यही पूछना चाहता हूँ कि क्या मेरे पिता के गायब होने में तुम्हारे छिपे हुए पावरफुल कबीले का तो हाथ नहीं है। जूनर परेशान होती है क्योंकि उसे इन सब के बारे में कुछ नहीं पता था। जियोयान उसे हौसला देकर कहता है कि अगर तुम्हें इसके बारे में कुछ पता नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन क्या तुम मेरे पिता को ढूंढने में मदद करोगी, क्योंकि मैं बस उनकी सेफ्टी को लेकर परेशान हूँ। जूनर कहती है कि तुम्हारे पिता के साथ जो हुआ उसमें मेरे कबीले का कोई हाथ नहीं है, उनका और जियो परिवार के बीच एक एग्रीमेंट हुआ था, इसीलिए वो निश्चित रूप से अंकल जान जियो के मामलों में जबरदस्ती हस्तक्षेप नहीं करेंगे, भले ही मेरे कबीले के कुछ लोग उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहें, पर इसके लिए उन्हें तीव्र विरोध का सामना करना पड़ेगा। जूनर बताती है कि अंकल जियो के पीछे यूनलेंग के साथ दो और फाइट किंग्स थे और अंकल के लिए तीन फाइट किंग्स से बचना नामुमकिन था, इसीलिए हो सकता है कि उन्हें किसी फाइट एम्परर ने गायब किया हो जिससे यूनलेंग को भी कुछ पता नहीं चला। जियोयान को गुस्सा आता है कि सभी मेरे पिता के पीछे क्यों पड़े हैं। जूनर उसे कहती है कि मेरे पीछे छिपे कबीले और तुम्हारे जियो परिवार के बीच रिलेशन है और अभी मैं तुम्हें उनके बारे में बताऊंगी तो यह तुम्हारे लिए अच्छा नहीं रहेगा। जियोयान कहता है कि मेरे पिता के लापता होने के पीछे अभी भी मिस्टिक क्लाउड सेट का कुछ लेना देना है, क्योंकि यून शान भी जियो परिवार से कुछ हासिल करना चाहता था। जियोयान कहता है कि यूनलेंग सेट के बारे में मैंने जितना सोचा था ये उतना सिंपल नहीं है। जूनर कहती है कि मैं तुम्हारे पिता का पता लगाने में अपने कुछ लोगों की मदद लूंगी और कोई सुराग मिलेगा तो मैं तुम्हें जरूर बताऊंगी। जियोयान उसे कहता है कि अभी मैं इतना ताकतवर नहीं हूँ और फ्यूचर में अगर मुझे मेरे पिता के बारे में कुछ पता चला तो मुझे डर है कि मेरे पास उन्हें बचाने की शक्ति नहीं होगी, इसीलिए मुझे जल्दी ताकतवर बनना होगा और मुझे तुम पर पूरा विश्वास है कि तुम कभी मेरे साथ गलत नहीं कर सकती। जूनर इससे खुश होती है। जियोयान उसे कमरे में जाकर आराम करने को कहता है। जूनर अपने कमरे में आ जाती है। वो ओल्ड लिंग को बुलाती है और वो कहती है कि तुम अपने लोगों को भेजकर यूनलेंग सेट के बारे में जानकारी हासिल करो, क्या जियामा एम्पायर में कोई अन्य मिस्टीरियस प्रैक्टिशनर छिपा हुआ है। ओल्ड लिंग जानकारी हासिल करने के लिए निकल जाती है। फिर हम अगले दिन देखते हैं कि जियोयान जूनर के साथ कंपटीशन ग्राउंड में जाता है, जहां आज सभी स्टूडेंट आए हुए थे। एल्डर हु क्वीन जियोयान को देखकर अपने साथी एल्डर से कहते हैं कि इस लड़के की डोक्यू बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो उनके साथी एल्डर कहते हैं कि जियोयान की डोक्यू blazing hot and वोलेटाइल नजर आती है, मानो जैसे कोई फ्लेम हो, क्योंकि उन्हें पता नहीं था कि जियोयान के पास ओनली फ्लेम है। एल्केमिस्ट डिपार्टमेंट के एल्डर वो कहते हैं कि इस प्रकार की फ्लेम का उपयोग मेडिसिनल पिल रिफाइनमेंट में नहीं किया जा सकता। जियोयान इस साल की जियामा एम्पायर एल्केमिस्ट ग्रेट मीटिंग का चैंपियनशिप खिताब जीत चुका है। अगर वो आपके एल्केमी डिपार्टमेंट में शामिल हो जाए तो मुझे डर है कि फ्यूचर में उसकी अचीवमेंट बेहिसाब होगी। वो कहते हैं कि इस लड़के की क्षमता वास्तव में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, पर मुझे लगता है कि उसके पास पहले से ही एक टीचर होगा, वरना सिर्फ टैलेंट के भरोसे इस उम्र में हेवनली फ्लेम को हासिल करना इम्पॉसिबल है। लेकिन अगर वो मेरे एल्केमी डिपार्टमेंट में आने में इंटरेस्टेड है तो मुझे बहुत खुशी होगी। जियोयान जूनियर के साथ रोलिन और जियोयू के पास आकर बैठ जाता है। जियोयान देखता है कि यहाँ के एल्डर का ऑरा भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। जूनियर उसे बताती है कि मंच पर बैठे हुए लेफ्ट साइड के तीनों एल्डर आउटर एकेडमी के डिप्टी हेड मास्टर हैं, साथ ही दो प्रेस्टिजियस एल्डर हैं। डिप्टी हेड मास्टर की ताकत फाइट एम्परर के पीक पर है और एल्डर वो एल्केमी डिपार्टमेंट के हेड है और एल्केमी डिपार्टमेंट इनर और आउटर एकेडमी दोनों के बीच इंडिपेंडेंट है, यानी उनके बिजनेस में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता, यहाँ तक कि डिप्टी हेडमास्टर भी नहीं। जियोयान एल्केमी डिपार्टमेंट के बारे में ही सोच रहा था कि तभी रोलिन उसे बताती है कि आउटर एकेडमी में दो पावर्स ऐसी है जिनसे तुम्हें बचकर रहना होगा। पहले एल्केमी डिपार्टमेंट है और दूसरा एकेडमी की लॉ एनफोर्समेंट यूनिट, जिनसे तुम यहाँ आते वक्त मिल चुके हो। लॉ एनफोर्समेंट यूनिट में स्ट्रॉन्ग पेटिशनर्स बादलों की तरह बहुत सारे हैं और उनके ऊपर जिम्मेदारियों के अंदर उन्हें किसी को भी गिरफ्तार करने का अधिकार है। पहले जब जियानान एकेडमी और ब्लैक कॉर्नर रीजन के बीच जो लड़ाई हुई थी उनमें इन्होंने बड़ा योगदान दिया। जियोयान उन्हें इन सब के बारे में बताने के लिए धन्यवाद देता है। रोलिन जियोयान से कहती है कि तुम्हें अपना पूरा ध्यान इनर एकेडमी पर फोकस करना चाहिए, इसीलिए इस क्वालिफाइंग कंपटीशन पर ध्यान दो, क्योंकि इसमें टॉप ट्वेंटी में आने वाले स्टूडेंट को इनर एकेडमी में जाने दिया जाएगा और वैसे भी तुम्हें टॉप ट्वेंटी में आने में कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। मेरे ख्याल से तुम अपनी पूरी पावर से टॉप फाइव में भी आ सकते हो। जियोयान कहता है कि क्या टॉप ट्वेंटी और टॉप फाइव में कोई डिफरेंस है? रोलिन बताती है कि टॉप फाइव में प्रवेश करने वाले पांचों स्टूडेंट को प्राइज दिया जाएगा। तभी लूमो नाम का स्टूडेंट जियायू को देखकर चिल्लाने लगता है। रोलिन जियोयान को बताती है कि आज वो तुम्हारा प्रतिद्वंदी है, वो एल्केमी डिपार्टमेंट के टॉप स्टूडेंट में से एक है। न केवल उसकी एल्केमी स्किल रिमार्केबल है, बल्कि वो डूक्यू कल्टीवेशन में भी किसी भी तरह से कमजोर नहीं है। वो एक three star fight grand master है, पर इसमें एक ही बुराई है, वो हमेशा नशा करता रहता है। रोलिन ये भी बताती है कि वो तुम्हारी कजन का नंबर वन प्रेमी है। जियो यू कहती है कि मैं उससे कब से छुटकारा पाना चाहती हूँ। एल्डर सभी को बताते हैं कि आज इनर एकेडमी में प्रवेश लेने वाले टॉप ट्वेंटी स्टूडेंट का निर्णय लिया जाएगा।
और वो पहला मैच स्टार्ट करते हैं जो जुआन क्लास थ्री के स्टूडेंट लोफो और जुआन क्लास के लेवल फाइव स्टूडेंट गिली के बीच था। वो दोनों आपस में लड़ने लग जाते हैं। गिली अपनी तेज स्पीड से लुओफू पर हमला करने लगता है, जिससे सभी को लग रहा था कि गिली जीत जाएगा। जियायू भी कहती है कि लुओफू हारने वाला है। तो जियोयान कहता है कि ऐसा नहीं होगा। हालांकि गिली के हमले भयंकर है, पर कुछ समय बाद उसकी डूक्यू कमजोर हो जाएगी और यही लुओफू का प्लान है। वो उसे कमजोर करके जीतना चाहता है। होता भी ऐसा ही है। गिली के लगातार हमलों को लुओफू रोक रहा था और अब गिली थक चुका था, पर फिर भी वो लुओफू पर हमला करता है। लुओफू शील्ड बनाकर उसे रोकता है और अपने जोरदार पंच से गिली को गिराकर हरा देता है, जिससे लुओफू जीत जाता है। जियोयान देखता है कि लोफू में माउंटेन की तरह ही मजबूत पावर है। अगर मेरे मास्टर याओ लाओ ने मुझे गाइडेंस नहीं दी होती तो आज मैं इन सब का सामना नहीं कर सकता था। और वो कहता है कि जियानान एकेडमी के तरीके बहुत अलग है। तो रुओलिन बताती है कि हर साल एकेडमी अपने कुछ स्टूडेंट को अनुभव प्राप्त करने के लिए ब्लैक कॉर्नर रीजन में प्रवेश करवाती है। हालांकि यह बेहद खतरनाक है और इसकी वजह से हमने कई सारे असाधारण टैलेंट को भी खो दिया, यानी बहुत से स्टूडेंट मारे गए। पर जो स्टूडेंट लाइफ एंड डेथ की स्थितियों से गुजरने के बावजूद सफलतापूर्वक लौट आते हैं, वो चाहे शक्ति के संदर्भ में हो या स्वभाव के, वो एक स्ट्रॉन्ग प्रैक्टिशनर्स में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। जियोयान कहता है कि मुझे उम्मीद नहीं थी कि जियानान एकेडमी के स्टूडेंट वास्तव में इतने डेयरिंग होंगे। रोलिन कहती है कि बाईशान, लूमो और अन्य स्टूडेंट ने एक्सपीरियंस के लिए अकेले ही ब्लैक कॉर्नर रीजन में प्रवेश लिया है, इसीलिए तुम उन्हें कम मत समझना। एल्डर अब अगले मैच का ऐलान करते हैं जो एल्केमी डिपार्टमेंट के लूमो और वांग लेवल क्लास टू के स्टूडेंट जियोयान के बीच था। स्टूडेंट बातें करते हैं कि जियोयान इस बार जरूर हार जाएगा क्योंकि सीनियर लूमो बहुत पावरफुल है, इसीलिए एक गुड शो होने वाला है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। गाइस, अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी जल्दी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.